खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
तो वहीं उत्तर प्रदेश में जल निगम के कर्मचारियों को तीन महीने की सैलरी दिए बिना सीएम कोविड केयर फंड में लगभग एक करोड़ सैतालीस हजार रुपए जमा कर विवादों में आए यूपी जल निगम ने अब तत्काल रूप से एक महीने की तनख्वाह देने का फैसला किया है। जल निगम की ओर से इसके आदेश कर दिए गए हैं और बाकी बचे दो महीने की तनख्वाह भी जल्द देने का भरोसा दिया गया है। दरअसल ये मामला तब सुर्खियों में आया था जब यूपी के जल निगम ने अपने चौबीस हजार से ज्यादा कर्मचारी और पेंशनर्स को तीन महीने से सैलरी और पेंशन नहीं दी, लेकिन सीएम कोविड केयर फंड में लगभग एक करोड़ सैंतालीस हजार रुपए जमा कर दिए। एक तस्वीर भी सामने आई थी जिसमें urban development minister Ashutosh Tandon CM Yogi Adityanath को बड़ा सा चेक देते दिख रहे थे। निगम की ओर से इसे फरवरी महीने का एक दिन का वेतन बताया गया, लेकिन कर्मचारियों का कहना था कि जब सैलरी ही नहीं मिली तो कैसे उनसे एक दिन का वेतन काट लिया गया। पेंशन न मिलने की वजह से तमाम बुजुर्गों को भी दिक्कत हो रही थी। एक तरफ कोरोना का खौफ, दूसरी तरफ सैलरी न मिलने की वजह से सभी मायूस थे। अब उम्मीद है कि आला अधिकारी कर्मचारियों की एकता को समझेंगे और उनकी मदद भी करेंगे। राधाकृष्ण त्रिपाठी हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं इस खबर पर। राधाकृष्ण, क्या कुछ जानकारी मिल पा रही है, फिलहाल क्या कहा जा रहा है जल निगम की तरफ से कर्मचारियों के वेतन को लेकर?
देखिए, जो अभी तक जो विवाद जोर पकड़ रहा था, जिसमें कर्मचारी संगठन जो जल निगम का है वो आंदोलन की धमकी भी दे चुका था और उसके बाद अब ये सरकार ने एक फौरी तौर पे एक महीने का वेतन दे करके मामले को थोड़ा सा टालने की कोशिश की है ताकि कुछ दिन खींचे और कुछ इस पे कुछ व्यवस्था की जा सके, कुछ धन का इंतजाम करके इनकी और पेंशन और वो वेतन की पूर्ति की जा सके।
जी। जी।
अंशिका, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो जल निगम के जो करीब बारह हजार पेंशनर्स हैं और दस हजार पाँच सौ कर्मचारी हैं जो वैतनिक हैं।
जी।
इसके अलावा संविदा के कर्मचारी हैं करीब डेढ़ से दो हजार संख्या में जो संविदा पे हैं। तो ये कुल मिला के सतहत्तर करोड़ से ज़्यादा का प्रति माह वेतन और भत्तों पे तय होता है, इनका देय होता है। तो ये एक काफ़ी बड़ी रकम है।
हम्म।
दूसरी चीज़ ये बता दूं कि जो इनको अभी वेतन जो अप्रैल माह में दिया गया वो फरवरी का वेतन था। फरवरी के वेतन से उनके कोविड फंड में उनके पैसे दे दिए गए। कर्मचारियों की नाराजगी इस बात की थी कि जब हमको मार्च का वेतन अप्रैल में दिया जाता और उस पर हमारी सहमति ली जाती तो हम उस पर सहर्ष तैयार थे कि ठीक है, मार्च के वेतन से हम कोविड केयर फंड में दे रहे हैं अपनी सहमति से एक दिन का वेतन, लेकिन फरवरी का वेतन जो हमारे परिवार के लिए जरूरी था, हम पहले ही तीन महीने पीछे चल रहे हैं और उसके बाद भी ये हमारे साथ एक तरह का धोखा हुआ, हमारे साथ धोखा करके हमारे फरवरी के वेतन को कोविड केयर फंड में जल निगम प्रबंधन ने दे दिया।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
हालांकि जल निगम प्रबंधन ने अपना बचाव करने के लिए एक चिट्ठी जारी की थी, जिस चिट्ठी में उन्होंने ये सब तो लिखा था कि हमारा इतना बकाया है और कर्मचारियों का हम वेतन नहीं दे पा रहे हैं दो महीने तीन महीने से और हमारी माली स्थिति अच्छी नहीं, लेकिन उसके साथ जो उन्होंने लिखा कि हमने संगठनों की, कर्मचारियों की सहमति ली थी, जिसपे इंजीनियर्स ने तो सहमति दी थी, इंजीनियर्स नहीं विरोध में आए, लेकिन जो अन्य कर्मचारी हैं, जो पेंशनर्स हैं, वो इसके विरोध में आए।
हम्म।
उन्होंने कहा हमसे कोई सहमति नहीं ली गई है और किसी तरह की हमारी सहमति नहीं थी, बिना हमारी सहमति के ये हमारे पैसे कोविड केयर फंड में दिए गए, जो कि फरवरी माह के वेतन के थे।
हम्म।
और तीसरी चीज जो या जो जल निगम जो की जो आय है, जो सरकार ने कहा कि जल निगम अपनी आय बढ़ाए और राजस्व बढ़ाए, उसके जरिए जैसा कि पहले करता आ रहा था अपनी माली स्थिति सुधारे और अपने लोगों को वेतन दे। तो आपको बता दूं कि जो जल निगम की आय है वो मेन कार्य जो योजनाएं हैं उनके क्रियान्वयन से आती है। काम होते हैं उनको जल निगम उसका टेंडर मिलता है, जल निगम उसमें काम करता है, उसके जरिए उसकी आय आती है। पिछले तीन महीने से सारे काम बंद हैं, लॉकडाउन के कारण बंद है, कोरोना के कारण अभी भी काम नहीं शुरू हो सके हैं ठीक से। तो ऐसे में जल निगम के लिए आगे भी आय हासिल करना आसान नहीं होगा और ये कहीं से दिख भी नहीं रहा। लिहाजा कर्मचारी आंदोलन पे है, कर्मचारियों को लगता है कि हमें वेतन मिलना चाहिए, जैसे अन्य सरकारी विभागों के कर्मचारियों को वेतन मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
अंशिका, एक चीज और ध्यान रखनी होगी यहाँ पे, जल निगम एक अकेला ऐसा निगम नहीं है जिसके साथ ये संकट आया है।
हम्म। जी।
अन्य जो निगम है सरकार के, जो वित्त पोषित है, जहां से जो इनके जिनके अपने वेतन कर्मचारियों को वेतन जिम्मेदारी खुद उठाते हैं, उनके सामने ही यही दिक्कत आने वाली है।
जी। जी।
उन वहां भी इसको लेकर के हलचल मच गई है, खलबली शुरू हो गई है।
जी।
जिनका वेतन इस बार कई विभागों का वेतन लेट आया है, कई निगमों में, उन्होंने भी इस चीज को लेकर दबाव बनाना शुरू कर दिया है कि हमारा वेतन नहीं रुकना चाहिए।
हम्म।
उसमें नगर निगम भी है, कई और चीजें विभाग हैं जिनको लेकर के ये दिक्कतें आने वाली हैं और सरकार को इस पर ध्यान देना होगा और ये बड़ी समस्या होगी, इससे निपटने के इंतजाम पहले से करने होंगे।
हम्म। सवाल ये है कि क्या अभी तक इस मामले को किसी ने संज्ञान में लिया है क्या राधाकृष्ण? क्योंकि देखिए बहुत बड़ा सवाल जल निगम पर उठता है, क्योंकि एक तरफ जहां कर्मचारियों को तनख्वाह नहीं दी गई है, बार बार ये केंद्र ने भी अपील की है कि कर्मचारियों की सैलरी ना काटे और कर्मचारियों को सैलरी दिया जाए, क्योंकि ये मुश्किल घड़ी है और ऐसे में कई सारी परेशानियां कर्मचारियों को झेलनी पड़ रही है। इन सब के बीच इस तरीके से जल निगम ने सीएम केयर फंड में पैसा डालकर कर्मचारियों को तनख्वाह जो नहीं दिया है, ये कहीं ना कहीं तमाम सवाल खड़े करता है। तो फिलहाल क्या इस मामले को किसी ने अभी तक संज्ञान में लिया है?
बिल्कुल अंशिका, देखिए मुख्यमंत्री ने इस मामले को संज्ञान में लिया है। जो विभागीय मंत्री हैं गोपाल जी टंडन, उन्होंने भी इस मामले को संज्ञान में लिया और मुख्यमंत्री तक ये मामला पहुंचा, जिसके बाद ही इनके एक महीने के वेतन देने पर सहमति बनी है और कि एक महीने का वेतन फिलहाल फौरी तौर पे इनको दिया जाए कर्मचारियों को।
हम्म। जी।
और मुख्यमंत्री ने यह भी आश्वस्त किया है कि वेतन किसी का नहीं रुकेगा, भले थोड़ी सी देर हो रही लेकिन उनको पूरा वेतन और जल्द ही मुहैया करा दिया जाएगा, वेतन मिल जाएगा।
जी।
तो इस, लेकिन इसके साथ ही जल निगम को ये भी कहा गया है सरकार की तरफ से कि वो अपनी आय के स्रोत बढ़ाने के बारे में दूसरी चीज़ों पर विचार करें। नए तरीके से इन परिस्थितियों में जो कोरोना के बाद आई, लॉकडाउन के बाद आई है, कैसे अपना आय अपनी बढ़ाएगा जल निगम, कैसे उसके स्रोत बढ़ाएगा, इसको खोजने के लिए कहा गया है, उसके जल निगम प्रबंधन को कहा गया, इंजीनियरों को कहा गया है।
हम्म।
तो एक तरह से इस पे काम शुरू हो चुका है, सरकार ने इस पे संज्ञान लिया है, लेकिन ढाई सौ करोड़ रुपए की बात है, ढाई सौ करोड़ रुपए का बकाया है, लगभग छोटी रकम नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लिहाजा इस पर सरकार कुछ करेगी और जल्दी ही करके मुख्यमंत्री ने जो आश्वासन दिया उस पर कुछ हो सकता है कि उनके वेतन की कुछ और किस्तें जल्दी ही मिल जाएं।
हम्म, हम्म, जी। जी।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.